नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का कानूनी ज्ञान चैनल। दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं कि यदि किसी व्यक्ति के द्वारा जब कोई संपत्ति क्रय कर ली जाती है तो क्रय करने के बाद में उस संपत्ति के क्रेता की या विक्रेता की या क्रेता और विक्रेता दोनों में से किसी भी व्यक्ति की यदि मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में उस संपत्ति पर किस प्रकार से नामांतरण करवाया जा सकेगा। क्या उस स्थिति में पहले जो है विक्रेता के वारिसों का नामांतरण होगा या फिर जो है क्रेता जो है उसी का नामांतरण, क्रेता के वारिसों का नामांतरण उस पर हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में जो क्या होता है, ये सारी प्रक्रिया आज इस वीडियो के माध्यम से हम समझने वाले हैं। ये दर्शकों, मैं बात कर रहा हूँ रजिस्टर्ड सेल डीड अर्थात रजिस्टर्ड विक्रय पत्र के बारे में, जिसमें कि क्रेता का नामांतरण होना शेष रह जाता है और ऐसी स्थिति में क्रेता की या विक्रेता की मृत्यु हो जाती है या क्रेता और विक्रेता दोनों की मृत्यु हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में किस व्यक्ति का नामांतरण पहले होगा, अर्थात क्या जब विक्रेता की मृत्यु हुई है और क्रेता का नामांतरण नहीं हुआ है तो क्या विक्रेता के वारिसों का पहले नामांतरण होगा या क्रेता का नामांतरण हो जाएगा। तो इसी संदर्भ में आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो आपने यदि हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिए और यह वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो इसको अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दर्शकों, हम सबसे पहले उदाहरण के माध्यम से समझ लेते हैं कि क एक व्यक्ति है। कौन है? क एक व्यक्ति है जिसके द्वारा च से कोई कृषि भूमि क्रय की गई है। किससे क्रय की है? क के द्वारा च से कोई कृषि भूमि क्रय की है। ठीक है, अब होता क्या है कि क्रय करने के बाद में क का उस पर नामांतरण नहीं होता है। जो संपत्ति च से क्रय की गई है उस पर क का नामांतरण नहीं होता है और क की मृत्यु हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए कि क के जो भी वारिस है, जो भी से वारिस से मतलब होता है कि क के पुत्र, पुत्रियां और पत्नी, इनके द्वारा जो है आवेदन पत्र नामांतरण के लिए प्रस्तुत किया जा सकेगा और जितने भी वारिस है उन सभी का नामांतरण उस क के स्थान पर होगा। अब जो नामांतरण के लिए आवेदन पेश किया जाएगा उस आवेदन पत्र में क के एक पुत्र के द्वारा भी वह आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जा सकता है, लेकिन उस आवेदन पत्र में यह लिखना जरूरी है कि क की मृत्यु हो चुकी है और क के इतने लोग जो है ये वारिस है, अर्थात उसके दो पुत्र है या दो पुत्रियां हैं और एक पत्नी है, या मतलब जो भी उसके वारिस है उन सब का हवाला उस मतलब उसका विवरण उस आवेदन पत्र में दिया जाना आवश्यक है। जब ऐसा आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जाएगा तो उस आवेदन पत्र प्रस्तुत होने के बाद में च जो कि विक्रेता है उस च को सूचना पत्र जारी किया जाएगा और तहसीलदार महोदय के द्वारा उस आवेदन पत्र पर से संक्षिप्त जांच की जाएगी। अब उस आवेदन पत्र में क्या-क्या बातें होनी चाहिए वो भी मैं आपको संक्षिप्त में बता देता हूँ। देखिए, उस आवेदन पत्र में ये बात लिखी जाएगी कि क जो व्यक्ति था उसकी मृत्यु इतनी इतनी दिनांक को हो चुकी है, जो भी मृत्यु हुई है उसकी उतनी तारीख का वर्णन करना है उसमें कि इतनी तारीख को उसकी मृत्यु हो चुकी है। उसके द्वारा च से इस गांव में स्थित भूमि सर्वे क्रमांक ये ये इस विक्रय पत्र के माध्यम से उसकी दिनांक का भी वर्णन करना है, इस विक्रय पत्र के माध्यम से क्रय की गई थी, लेकिन इस विक्रय पत्र के आधार पर नामांतरण होना रह गया था और क की मृत्यु हो चुकी है, इसलिए क के जो है जो आवेदकगण है या आवेदन पत्र में वर्णित जो लोग हैं विधिक वारिस है, इनका नामांतरण क के स्थान पर किया जाए। ठीक है, ये बात हो गई। इसके बाद में संक्षिप्त जांच के बाद में तहसीलदार महोदय क का के वारिसों का नामांतरण वहां पर कर देंगे। अब दूसरा जो मुद्दा आता है वह ये रहता है कि यदि विक्रेता की मृत्यु हो जाती है, विक्रेता से मतलब च की मृत्यु हो जाती है। अब देखिए, यदि विक्रेता की मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में क्या होगा। देखिए, विक्रेता की यदि मृत्यु हो गई है तो ऐसी स्थिति में ये होगा, और यदि क्रेता जीवित है तो क हमने जैसे माना था कि क यदि जीवित है और च की मृत्यु हो जाती है तो होगा ये कि क के द्वारा एक आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जाएगा कि मेरे द्वारा जो है च से इस गांव में स्थित यह भूमि इतनी इतनी तारीख को इस विक्रय पत्र के माध्यम से च से क्रय की थी, किंतु इस पर नामांतरण होना मेरा शेष रह गया था और च की जो है मृत्यु हो चुकी है और उसके विधिक वारिस जो है ये ये लोग हैं, मतलब उसके जो विधिक वारिस है उनको भी सूचना पत्र दिया जाना जरूरी है। तो उनको भी उस आवेदन पत्र में पक्षकार बनाया जाएगा या तहसीलदार महोदय के द्वारा उनको सूचना भेजी जाएगी। तो वे लोग उपस्थित होंगे और उसमें जांच करने के बाद तहसीलदार महोदय जो है आ, उस आवेदक क का नामांतरण प्रमाणित कर सकते हैं। देखिए, अब दोनों चीज़ें हमने देख ली कि क की मृत्यु हो जाती है अर्थात मतलब क्रेता की मृत्यु हो जाती है तो क्या होगा और विक्रेता की मृत्यु हो जाती है तो क्या प्रक्रिया रहेगी। लेकिन देखिए, यदि दोनों की मृत्यु हो जाती है, क्रेता की भी मृत्यु हो जाती है और विक्रेता की भी मृत्यु हो जाती है और क्रय की गई संपत्ति पर जो है क्रेता या क्रेता के वारिसों का नामांतरण प्रमाणित नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में क्या प्रक्रिया रहेगी। देखिए, ऐसी स्थिति में ये होगा कि जो क्रेता के जो वारिस है अर्थात क के जो वारिस है उन सभी वारिसों के द्वारा एक आवेदन पत्र जो है तहसीलदार महोदय को प्रस्तुत किया जाएगा और उस आवेदन पत्र में इस बात का वर्णन रहेगा कि क के द्वारा जो है इतनी दिनांक को एक रजिस्टर्ड विक्रय पत्र के माध्यम से च से जो है ये ये भूमि क्रय की थी और चूँकि क की भी मृत्यु हो चुकी है इतनी इतनी तारीख को और च की भी मृत्यु हो चुकी है और च के जो है ये ये लोग वारिस है, उनका नाम भी उसमें लिखना है। इसलिए और इस विक्रय पत्र के आधार पर नामांतरण होना हमारा शेष बचा था, इसलिए इस विक्रय पत्र के आधार पर क का जो क के जो वारिस हैं हम विधिक वारिस हैं, इसलिए हमारा नामांतरण इसमें प्रमाणित किया जाए। ठीक है, ये इस तरीके से आवेदन पत्र प्रस्तुत किया जाएगा। अब ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय के द्वारा जो च के जो वारिस हैं अर्थात विक्रेता के जो वारिस हैं उनको भी समुचित सुनवाई का अवसर दिया जाएगा और संक्षिप्त जांच करने के पश्चात जो है तहसीलदार महोदय के द्वारा क्रेता का नामांतरण प्रमाणित किया जा सकता है। देखिए अब होता क्या है, एक समस्या हमेशा आती है और वह समस्या बड़ी गंभीर समस्या रहती है और उस समस्या के कारण कई लोग परेशान होते हैं। देखिए होता ये है कि जब किसी भूमि को आपने क्रय किया है और उस भूमि पर यदि आपका नामांतरण नहीं हुआ है, किसी भी व्यक्ति का हो सकता है, यदि किसी व्यक्ति ने उस भूमि को क्रय किया है और उस भूमि पर उस व्यक्ति का नामांतरण नहीं होता है और इस दौरान होता ये है कि जो है विक्रेता की मृत्यु हो जाती है। समस्या जो बड़ी समस्या आती है वह यहाँ आती है कि जब विक्रेता की मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि विक्रेता के जो वारिस रहते हैं वे वारिस क्या करेंगे कि उस भूमि पर अपना नामांतरण करवाने के लिए अर्थात दाखिल खारिज करवाने के लिए अर्थात फोती नामांतरण करवाने के लिए तहसीलदार महोदय को एप्लीकेशन दे देंगे। तो ऐसी स्थिति में होता क्या है कि उस व्यक्ति के पास में जिसने भूमि विक्रय की है, या तो वह वो भूमि जो विक्रय की है वही हो सकती है या उसके अतिरिक्त अन्य भूमि भी, बड़ा खाता भी उसका हो सकता है। तो उस बड़े खाते पर जो है वह नामांतरण के लिए अर्जी दी जाती है उनके द्वारा, जो उसके वारिस है, जो विक्रेता के वारिस है उनके द्वारा। अब ऐसी स्थिति में क्या होता है कि जो भूमि जो है च ने, हम च को ही मान रहे हैं कि च ने जो भूमि विक्रय की थी उस भूमि पर भी उसके वारिसों का नामांतरण प्रमाणित होने की संभावना बन जाती है। तो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए आपको कि जैसे वो आवेदन प्रस्तुत होता है च के वारिसों के द्वारा, च की मृत्यु के बाद जैसे आवेदन प्रस्तुत होता है और ऐसी स्थिति में यदि आपको यह ज्ञात हो जाता है, क्योंकि उसकी विज्ञप्ति भी जारी होती है, तो आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि उसकी यदि मृत्यु हुई है तो आपको तत्काल जो है नामांतरण के लिए अर्जी लगानी चाहिए। लेकिन यदि च के वारिसों के द्वारा इस प्रकार की कोई नामांतरण अर्जी प्रस्तुत की जा चुकी है तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है कि उस नामांतरण प्रकरण में आपको अपना नामांतरण प्रकरण भी पेश करना है। वहाँ पर जाकर आपको काउंटर आवेदन पेश करना है। काउंटर आवेदन से मतलब होता है कि उस व्यक्ति ने यह बोला कि इस व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है, मतलब जो उसके च के जो वारिस है उन्होंने ये कहा कि च की मृत्यु हो गई है, इसलिए च के नाम से जितनी भी भूमि इस गांव में है उस भूमि पर आ, हम लोगों का अर्थात वारिसों का नामांतरण प्रमाणित किया जाए। तो उसी आवेदन में आपको जाकर के एक आपत्ति पेश करना है और एक आपत्ति के साथ में एक आवेदन भी आपको जो है वह पेश करना है कि इस खाते में से ये ये भूमि जो है हमने विक्रय पत्र के माध्यम से हमने या फिर जो है जो वारिसों ने, मतलब या तो क व्यक्ति यदि जीवित है तो वह स्वयं भी आपत्ति पेश कर सकता है और क यदि जीवित नहीं है तो क के वारिस भी उसमें आपत्ति पेश कर सकते हैं कि क के द्वारा यह भूमि जो है इस रजिस्टर्ड विक्रय पत्र के माध्यम से च से क्रय की थी, इसलिए इस भूमि पर जो है क का या क, क जीवित है तो क का नामांतरण और क जीवित नहीं है तो क के वारिसों का नामांतरण इस भूमि पर प्रमाणित किया जाए। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि आपका नामांतरण अर्थात क का और क के जीवित न रहने की स्थिति में क के वारिसों का नामांतरण भी उसके साथ में प्रमाणित हो जाएगा और च का फोती नामांतरण अर्थात अर्थात दाखिल खारिज भी उसमें हो जाएगा। देखिए, अब यदि मान लिया जाए कि ये जानकारी भी आपको नहीं होती है, कौन सी जानकारी, कि च की मृत्यु हुई और च के वारिसों ने नामांतरण की कार्रवाई भी कर दी, तो ऐसी स्थिति में देखिए आपको क्या करना है कि जैसे आपकी जानकारी में च की भूमि पर च के वारिसों के नामांतरण की आपको जानकारी होती है, अर्थात जैसे आदेश पारित हो चुका है, नामांतरण की प्रक्रिया हमने पहले समझ ली, अगर नामांतरण नहीं हुआ है तो आदेश होने से पहले आप उसमें काउंटर फाइल कर सकते हैं, अर्थात उसमें आपत्ति देकर अपना आवेदन भी उसमें पेश कर सकते हैं। लेकिन यदि नामांतरण प्रमाणित हो चुका है, अर्थात नामांतरण का आदेश हो चुका है, खसरा बी वन में भी जो भूमि च ने विक्रय की थी क को, उस भूमि पर च के वारिसों का नाम अंकित हो चुका है, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, ऐसी स्थिति में जो आदेश पारित हुआ है अर्थात च के वारिसों के पक्ष में, अर्थात च के वारिसों का नाम दर्ज किए जाने के लिए जो आदेश पारित हुआ है, उस आदेश के विरुद्ध आपको अपील प्रस्तुत करनी चाहिए, क्योंकि वो जो आदेश पारित हुआ है वह आदेश तहसीलदार महोदय के द्वारा पारित किया गया है। अब तहसीलदार महोदय ने यदि कोई आदेश पारित कर दिया है तो उस आदेश के विरुद्ध आप जो है अपील में जा सकते हैं और अपील में जाकर आप ये कह सकते हैं कि चूंकि यह भूमि जो है यह क या क जीवित है तो क ये कह सकता है कि यह मेरे द्वारा क्रय की कर, कर ली गई थी, या क जीवित नहीं है तो क के जो वारिस है, जो जैसा कि मैंने पहले बताया, वे लोग अपील प्रस्तुत कर सकते हैं और कह सकते हैं कि यह भूमि जो है क के द्वारा इस विक्रय पत्र के माध्यम से क्रय की थी, लेकिन इसमें नामांतरण होना रह गया था और हमें ज्ञात हुआ है कि इसकी जो है च की मृत्यु हो चुकी है और च की मृत्यु के बाद उसके वारिसों ने जो है हमारी जानकारी के बगैर जो है इस भूमि पर नामांतरण करवा लिया है और यह भूमि जो है हमने क्रय कर, कर रखी है, इसलिए इस इतने पार्ट पर जो है हमारा नामांतरण प्रमाणित किया जाए। तो इस प्रकार से आपका नामांतरण अपील के माध्यम से प्रमाणित हो सकता है। अब देखिए, आपका नामांतरण जो है अपील में क्यों जाना पड़ेगा? अपील में आपको इसलिए जाना पड़ेगा क्योंकि उस भूमि के संबंध में तहसीलदार महोदय ने यदि कोई आदेश पारित कर दिया है, नामांतरण का यदि आदेश पारित कर दिया है और आप वापस से तहसीलदार महोदय के समक्ष जाएंगे तो तहसीलदार महोदय को अपने ही आदेश के खिलाफ कोई अन्य आदेश पारित करने का अधिकार नहीं है। इसलिए उस आदेश को निरस्त करवाने के लिए या उसमें जो है आंशिक रिलीफ मांगने के लिए, अर्थात आंशिक सहायता मांगने के लिए आपको जो है एसडीओ महोदय के वहाँ पर अपील में जाना पड़ेगा। तो दर्शकों, विश्वास रखता हूँ कि आज की दी हुई जानकारी आपके लिए लाभकारी रही होगी। आपको यह वीडियो कैसा लगा आप कमेंट कर ज़रूर बताएं। आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।